गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं एकदम बढ़िया होंगे। तारीख है 29 अगस्त और आज के इंपॉर्टेंट Current Affairs हम लेकर हाजिर हैं। आज के Current Affairs से जाने से पहले आज 29 अगस्त है तो भाई कुछ इंपॉर्टेंट है आज। जी, आज है national sports day. National sports day major Dhyanchand ji के जन्मतिथि के उपलक्ष्य में मनाया जाता है और इसे राष्ट्रीय खेल दिवस के तौर पर हम लोग मना रहे हैं। बाकी की डिटेल हम लोग कल डिस्कस कर लेंगे। फिलहाल आज देखते हैं आज की हमारी हेडलाइंस क्या है। तो विश्व जल सप्ताह जो है इसका आयोजन 25 से लेकर 29 अगस्त तक किया जा रहा है। वर्ल्ड वाटर वीक, पूरी दुनिया में जो वाटर की थोड़ी सी मतलब इस तरह की चीजें हैं कि कहीं पर पानी ज्यादा है, कहीं पर बिल्कुल कम है, तो इस तरह की चीजों को मैनेज करने के लिए और वाटर के बारे में, वाटर संरक्षण के बारे में, वाटर कंजर्वेशन के बारे में जानकारी फैलाने के लिए हर साल वर्ल्ड वाटर वीक का आयोजन किया जाता है। वर्ल्ड वाटर वीक का जो आयोजन है ये स्टॉकहोम इंटरनेशनल वाटर इंस्टीट्यूट द्वारा हर साल किया जाता है और इस दिन वाटर अवार्ड की भी घोषणा की जाती है। वाटर वीक की जो इस बार की थीम है वो है bridging water, water for peaceful and sustainable future. आपको याद रखना होगा कि भाई आपका वाटर डे आपका प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है। तो वाटर डे जो है ये प्रतिवर्ष आपका मनाया जाता है 22 मार्च को। इस बार इसकी थीम क्या रही? इस बार इसकी थीम थी वाटर फॉर पीस। और संयुक्त राष्ट्र जो है वो भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंटली लेता है वाटर को, तो इसीलिए उसने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो कि आपका 6 नंबर है वो क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन से संबंधित है। अब आपको कमेंट में बताना है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो 17 गोल हैं वो कब अपनाए गए थे, कब अपनाए गए थे मतलब किस समझौते के दौरान इसको अपनाया गया था। आगे बढ़ते हैं, बीसीसीआई सचिव जो कि आपके जय शाह हैं वो आईसीसी के नए चेयरमैन बन गए हैं। इस तरीके से 35 साल में इस उम्र पर पहुंचने वाले वो सबसे कम उम्र के चेयरमैन बने हैं। वो फिलहाल व्यक्तित्व तौर पर पांचवें व्यक्ति हैं जो आईसीसी के चेयरमैन बने हैं। और अगर हम भारतीयों की बात की जाए तो वो भारतीयों में भी पांचवें व्यक्ति हैं जो चेयरमैन बने हैं। आईसीसी में चेयरमैन का पद जो है वो 2014 से शुरू हुआ है। इससे पहले जो पद हुआ करता था वो आईसीसी प्रेसिडेंट का हुआ करता था। तो 2014 में पहली बार आपके एन श्रीनिवासन आपके चेयरमैन बने थे, फिर शशांक मनोहर, फिर इमरान ख्वाजा, फिर ग्रेग बार्कले जो कि न्यूजीलैंड के थे। अभी हाल फिलहाल उनका कार्यकाल समाप्त हो गया। आईसीसी के चेयरमैन का कार्यकाल 2 साल का होता है और अधिकतम वो 3 टेन्योर ले सकते हैं। तो यहां पर अब मुझे लगता है कि कम से कम 6 साल के लिए तो जैसा जो है वो आईसीसी के चेयरमैन बने रहेंगे। आईसीसी का गठन आपका 15 अगस्त 1909 में, उन्नीस सौ उनहत्तर में नहीं, इसका गठन 1909 में किया गया था। इसरो मुझे याद आ गया, इसका गठन 1909 में किया गया था। इस और वर्तमान समय में इसका मुख्यालय जो है वो दुबई में है।
आईसीसी के पहले चेयरमैन प्रेसिडेंट थे कॉलिन काउड्री, जबकि पहले भारतीय प्रेसिडेंट थे जगमोहन डालमिया, जो उन्नीस सौ सत्तानवे से 2000 के दौरान तीसरे प्रेसिडेंट थे। और नौवें नंबर पर आपके शरद पवार आते हैं, जो 2010 से 2012 तक आईसीसी के प्रेसिडेंट रहे हैं। आईसीसी का मुख्यालय दुबई में है। पैरा, पेरिस पैरालंपिक खेल जो है शुरू हो गए हैं, 28 अगस्त से 8 सितंबर तक चलेंगे। फिलहाल इस पैरालंपिक खेल में हमारी तरफ से सुमित अंतिल और भाग्यश्री जाधव। सुमित अंतिल जो हैं ये एक जैवलिन थ्रोअर हैं, यानी कि जैवलिन खिलाड़ी हैं, जबकि भाग्यश्री जाधव जो हैं ये आपकी शॉट पुट फेंकती हैं, यानी गोला फेंक खिलाड़ी हैं। ये हमारे फ्लैग बीरर रहे। पहली बार भारत ने अब तक का सबसे बड़ा दल भेजा है, चौरासी एथलीट जो है भारत की तरफ से पार्टिसिपेट कर रहे हैं। पेरिस पैरालंपिक की बात की जाए तो ये पैरालंपिक का सत्रहवां संस्करण है, जबकि भारत का ये तेरहवां पदार्पण है। पेरिस पैरालंपिक में भारत का तेरहवें कंडीशन पे जा रहा है। पहली बार पैरालंपिक 1960 में इटली के रोम में आयोजित किए गए थे, जबकि भारत का पदार्पण पहली बार जो हुआ था, भारत ने पैरालंपिक में जब पहली बार पार्टिसिपेट किया था वो 1968 में किया था। 1968 के जो पैरालंपिक थे वो तेल अवीव इजराइल में खेले गए थे। तो ओवरऑल 12 एडिशन में अब तक भारत ने पार्टिसिपेट किया है, जिसमें भारत के 31 मेडल हैं, 12 9 गोल्ड हैं, 12 सिल्वर हैं, 10 ब्रॉन्ज हैं। और इसकी जो मस्कट है इस पैरालंपिक की वो है पैरालंपियन फ्रिज। फिलहाल ये पेरिस फ्रांस में हो रहे हैं। मोटो रहेगा गेम्स वाइड ओपन, 28 अगस्त से 8 सितंबर तक खत्म होंगे। 22 स्पोर्ट्स में से 12 में पार्टिसिपेट करेगा भारत और अगले वाले ओलंपिक और पैरालंपिक लॉस एंजल्स में खेले जाएंगे। देवेंद्र झाझरिया जो हैं और जोगिंदर सिंह बेदी, ये ऐसे पैरालंपियन हैं, ऐसे एथलीट हैं जिन्होंने तीन तीन पदक जीते हैं, जिसमें से देवेंद्र झाझरिया ने दो बार गोल्ड मेडल जीता है, जबकि पहली बार मुरलीकांत पेटकर, मुरलीकांत पेटकर पहले इंडियन थे, पहले भारतीय थे जिन्होंने पैरालंपिक में मेडल जीता था, वो भी गोल्ड हैडलबर्ग 1972 गेम में। टाइफून शानशान करीब आने के कारण जापान अभी इमरजेंसी में रहा दो दिन। हाल फिलहाल ये तूफान ने ज्यादा तबाही नहीं मचाई है, किराने पर ही होकर निकल गया है। तो आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि शानशान नाम का जो तूफान था ये कहां पर आया था, ये आपका जापान में आया था। इससे पहले एम्फिल नाम का टाइफून भी जो है वो जापान में आया था। जापान में तूफान को टाइफून कहा जाता है। भारत बायोटेक इंटरनेशनल लिमिटेड ने 27 अगस्त को Hillchol BBB one three one launch किया है। तो ये क्या है, आप थोड़ा सा चित्र को ध्यान से देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा ये क्या है। ये कॉलेरा की वैक्सीन है और ओरल वैक्सीन है, यानी कि ये मुंह जैसे आपके पोलियो ड्रॉप पीते हैं ना, वैसे आप हिलकोल करके वैक्सीन ये पी सकते हैं। इसको बनाया है भारत बायोटेक ने, हैदराबाद और तेलंगाना, हैदराबाद और भुवनेश्वर में ये बनाई जाएगी और लगभग 2 मिलियन खुराक जो है, 200 मिलियन खुराक जो है उसके जरिए तैयार की जाएंगी। तो हिलकोल हैजा की वैक्सीन है। हैजा किसके द्वारा फैलता है? हैजा वाइब्रियो कॉलरी, वाइब्रियो कॉलेरी करके एक आपका बैक्टीरिया होता है, उसके जरिए हैजा फैलता है। हैजा की खोज किसने की थी? रॉबर्ट कोच ने अठारह में यानी 1884 में हैजा की खोज की थी, जबकि अठारह में उन्होंने टीबी की टीबी के बैक्टीरिया यानी माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस की खोज की थी। उनकी टीबी की खोज की वजह से 1905 में रॉबर्ट कोच को चिकित्सा का नोबेल प्रदान किया गया था। फिलहाल ऐसे सबूत भी मिलते हैं कि अठारह सौ चौवन में ही इटली के एक बैक्टीरिया यानी जीवाणु वैज्ञानिक, उनका नाम था फिलिप्पो पेसिनी, उन्होंने हैजा के जीवाणु को खोज लिया था। लेकिन जो श्रेय जाता है प्रॉपर तरीके से वो रॉबर्ट कोच को ही जाता है। तो हिलकोल क्या है? एक वैक्सीन है, ओरल वैक्सीन है, जो हैजा के जो हैजा के लिए है, उसके लिए जो भी हैजा के से हम बचाव करना चाहते हैं उसके लिए ये इनएक्टिवेटेड वैक्सीन है। वरिष्ठ आईपीएस अधिकारी बी श्रीनिवासन को एनएसजी का महानिदेशक नियुक्त किया गया। एनएसजी जिसका गठन 1986 में किया गया था, 1984 में इसको बनाने की बातचीत की गई थी इंदिरा गांधी की हत्या के बाद, फिर इसको बनाया गया, इसे ब्लैक कैट कमांडो भी कहते हैं। इनका मोटो होता है सर्वत्र सर्वोत्तम सुरक्षा, सर्वत्र सर्वोत्तम सुरक्षा, ये किसका मोटो है? एनएसजी। हाल फिलहाल नलिन प्रभात जो कि इसके डीजी थे वो रिटायर हो गए हैं, उनकी जगह बी श्रीनिवासन को एनएसजी का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। भारतीय रेलवे बोर्ड के पहले दलित अध्यक्ष बने हैं सतीश कुमार। ये पहले व्यक्ति हैं जो भारतीय रेलवे बोर्ड के चेयरमैन और सीईओ पद पर पहुंचे हैं, जो कि एससी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। जया वर्मा की जगह ली है। जया वर्मा सिन्हा का कार्यकाल समाप्त हो गया है। वो भारत की पहली रेलवे महिला बोर्ड की, भारत की पहली महिला रेलवे बोर्ड की चेयरपर्सन रही है। इंडियन रेलवे बोर्ड का गठन कब किया गया था, ये प्रश्न आपके दिमाग में आना चाहिए और ये एग्जाम में भी पूछा गया है। इंडियन रेलवे बोर्ड का गठन 1922 में किया गया था, 1922 में किया गया था और सबसे पहले इसके जो हेड थे वो थे क्लीमेंट हेडली, क्लीमेंट हाइंडली, ये इसके पहले हेड थे। जबकि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद आपके रेलवे बोर्ड के पहले चेयरमैन थे फतेह चंद्र बाधवर, फतेह चंद बाधवर ये जो थे ये आपके पहले इंडियन चेयरमैन थे रेलवे बोर्ड के, 1951 में बने हैं, first Indian chairman of railway board. अभी हाल फिलहाल सतीश कुमार जी जो हैं वो आपके रेलवे बोर्ड के चेयरमैन बना दिए गए हैं। हिमाचल प्रदेश सरकार ने मुख्यमंत्री सुख शिक्षा योजना शुरू की है। इस योजना में सुख भी है और शिक्षा भी है, दो कैटेगरी जो है वो इसमें लाई गई हैं। ऐसे व्यक्ति जिनके 18 वर्ष से कम के बालक बालिका हैं और उनके माता पिता उनको पढ़ाने में सक्षम नहीं है, या फिर ऐसी महिलाएं जो विधवा हैं, ऐसी महिलाएं जो तलाकशुदा हैं, ऐसी महिलाएं जो एकल हैं यानी पति उनके जीवित नहीं है, तो उन सभी को यहां पर एक हजार रुपए दिए जाएंगे प्रति माह, जिसके जरिए वो अपने बच्चे को पढ़ा पाएंगे। वहीं 18 वर्ष से ऊपर वाले जो भी स्नातक करना चाहती हैं महिलाएं, उनके लिए भी यहाँ पे वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। ये योजना हिमाचल प्रदेश की सरकार मुख्यमंत्री सुख शिक्षा योजना लेकर आई है। निर्मला सीतारमण जी ने उदयपुर में नवनिर्मित जीएसटी भवन का उद्घाटन किया है। जीएसटी भवन तो कई जगह बना हुआ है, वैसे नई दिल्ली में भी है। जीएसटी कब रोल आउट हुआ था? 1 जुलाई 2017 को रोल आउट हुआ था। कौन सी कमेटी थी जो इसके पीछे थी? विजय केलकर कमेटी की सिफारिश पर इसको लाया गया था।
असीम दास गुप्ता, ये नाम जरूर याद रखिएगा, इन्होंने ही भारत का जीएसटी जो है डिजाइन किया है। जीएसटी वैट के बाद आया था, वैट यानी वैल्यू एडेड टैक्स के बाद आया था। अटल बिहारी वाजपेयी जी ने इसके लिए काफी प्रयास किया था। फिलहाल 101वां संविधान संशोधन जो है जिसके जरिए जीएसटी लाया गया था। केंद्र ने 21 दिनों के भीतर जन शिकायत निवारण के लिए नया दिशा निर्देश दिए हैं। एक पोर्टल है that is CP Gram. CP Gram क्या है? सीपी ग्राम का फुल फॉर्म मैं आपको बताता हूं, सुनिएगा ध्यान से। Central public grievance redressal and monitoring system, यानी कि ये जून 2007 से ये पोर्टल काम कर रहा है। केंद्र सरकार के बारे में आपको किसी भी तरह की कोई शिकायत है तो वो आप इस पर दर्ज करा सकते हैं। ऐसा बताया जा रहा है कि 2023-24 के दौरान लगभग 60 लाख शिकायतों का निवारण किया गया है। अभी तक इसमें क्या होता था, 30 दिन की लिमिट होती थी, यानी कोई शिकायत आई है तो उसको 30 दिन के अंदर खत्म करना है, लेकिन अभी इसको घटा करके 21 दिन कर दिया गया है। ऐसी गवर्नमेंट ने यानी सरकार ने दिशा निर्देश को जारी किया है। पांच वर्षीय तेगबीर सिंह माउंट किलिमंजारो पर चढ़ने वाले सबसे कम उम्र के एशियाई व्यक्ति बन गए हैं। माउंट किलिमंजारो जो है ये अफ्रीका में है। अफ्रीका में भी ये कहां पर है? ये तंजानिया में है। तंजानिया की राजधानी क्या है? दोदोमा है। तंजानिया में वर्तमान समय में राष्ट्रपति हैं सामिया सुलू हसन। सामिया सुलू हसन को अभी हाल ही में भारत सरकार में जेएनयू द्वारा, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी द्वारा डॉक्टरेट की उपाधि से सम्मानित किया गया था। और इन जेएनयू की वर्तमान समय में पहली महिला वाइस चांसलर है, उनका नाम है शांति श्री धुलुपुडी पंडित। शांति श्री धुलु धुलीपुडी पंडित, ये पहली महिला चांसलर, वाइस चांसलर है आपकी जेएनयू की। फिलहाल बात करते हैं तेगबीर सिंह। तेगबीर सिंह माउंट किलिमंजारो पर चढ़ने वाले पांच हजार आठ सौ पंचानवे मीटर की ऊंची चोटी है, जो कि अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी मानी जाती है। वहां पर इन्होंने चढ़ाई की है और ये बड़ी बात है। फिलहाल इन्होंने एक सर्बिया का लड़का है उसके साथ अपनी बराबरी की है। तो इससे पहले सबसे कम उम्र के एशियाई व्यक्ति बने हैं जिन्होंने उस पर चढ़ाई की है। नाम है तेगबीर सिंह। तो फिलहाल ये रहे हमारे आज के इंपॉर्टेंट Current Affairs. उम्मीद करते हैं ये Current Affairs आपको पसंद आए होंगे। अभी के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी कल फिर मिलेंगे कुछ नए Current Affairs के साथ। तब तक के लिए ध्यान रखिएगा अपना। बाय बाय, टेक केयर। और हाँ, वीडियो आपने लाइक नहीं किया अभी तक, कर दो भाई, कर दो, वीडियो लाइक कर दो।